हाई फ्रेंड्स स्वागत है आपका एक बार फिर डीजे ड्यूज में और आज सो में आपको बताने जा रहा हूँ वह है अरालो ओडियो का यूए चेफ माइक वीडियो सुरू करने से पहले आपको करना क्या है यह तो आपको पता ही होगा लाइक करें शेयर करें कमेंट करें सबस्क्राइब करना तो बिलुकूल फूले ही नहीं यह तो आपका काम चलिए सुरू करते हैं वीडियो तो आप देख सकते हैं इस बोक्स को कितना सहांदार तरीके से यह बोक्स बनावा है और यह देखिए आप अराल्डो ओडियो जिसका मोडल अमबर है डवल ए एट जि अंदर करीके से बोक्स बनावा आए है इस पर एक हैंडल भी दे रखा है प्राइस्टिक का पढ़ने के लिए कहीं आप इससे नॉर्मल ले के जा सकते हैं यूज कर सकते हैं अब मैं इसको अन्बोक्सिंग करता हूं चलिए देखते हैं क्या चीज इसके अंदर है क्या नही और आप देख सकते हैं कि अन्बोक्सिंग करते के साथ ही एक इसके अंदर थर्मा को लगी भी है जो काफी सांदार तरीके से बनी भी है और लूप बाइस भी अच्छी लग रही है ताकि ये जो इसके अंदर रिसीवर है या माइक है वो टेमिज ना हो अब इसको मैं भाल अब कर से दिखाता हूँ क्या चीज यह यह में तेक है या लेपल है या है चलिए झाल ऑप और आपको बता दू किसके अंदर एक लोग भर लिकलती है इसको कैसी यूज करना है क्या कैसे कैसे यूज करना सब इसके अंदर फीचर सेंस के कैसे इसकी सेट की जाती है कैसे नहीं की जाती है चलिए इसको मैं बहार लिखाता हूं देखिए इसमें ये टू हैंड है यू एचेप में टू हैंड माई गये और आप देखिपें इसके इंदर सारी चीज है लिखाते हैं और एक चीज़ आपको अब बता दुढ़ कोल और इसके अंदर, ताकि ये माईक देमिज ना हो और सेफ रहे, लिखाते हैं लेडियें लेडियों को मैने ये सबसे पहले बात करते हैं इसके रिसिवर की तो आप देह सकते हैं एसके रिसिवर पे अराफ लिखा है दोनों का गयांग करने की नहीं है और यह विए यह अपड़ाउन और यह एक टिक का दियाब देख रहे हैं इससे आप फिक्वएंसी सेट कर सकते हैं कौनसी frequency कैसा करना है कैसे नहीं यूज करना हमें कम ज्यादा frequency set करना है वो सारा function इससे हम दोनों UHF head नुबाइक का कर सकते हैं अब बात करते हैं इसकी तो आप यह होल देख रहे हैं यह होल जो है आप पेटी में इसको किसी भी पेटी में इसको रखके आप पेच या पेच उसे से टाइड कर सकते हैं और इसकी बात करें तो यह प्यूर मेटा लोहे में बनावा है और भी बहुत अच्छी है इसकी अब इसके बेक साइडम चलते हैं तो बेक साइड की बात करो तो आपको पता दू यह जो आप देख रहे हैं यह यह एरियल के सिगनल के नहीं है जो की फिक्वेंसी सेट रखने के काम में आते हैं यह टीसी बोल्ट है जो इसके अंदर ओन सप्ला पाईगी और यह एक्सलार आप देख सकते हैं मेल एक्सलार है इसके अंदर फीमेल एक्सलार लगके हम इसकी आटपूर्ट यूज कर सकते हैं दोनों की अलग अलग और हमें एक पे ही यूज करने हैं दोनों माइक तो आप देख सकते हैं पी 38 की जो जेक पिन है वो जिसे हम बोलते हैं वो इसमें लगा कि हम यूज कर सकते हैं और क्वालिटी के बात करें तो क्वालिटी तो इसके बहुत चबड़ दसते हैं मैंने इसको यूज कर रखा है अब बात करते हैं इसके रिसीवर की तो आप इस रिसीवर की तो यह हो गई है अब इसकी माइक की बात करते है तो आप देख सकते हैं इसका जो माइक है कितनी सांदार फिनिक्सिंग से ये बनावा है और लुक देखिए आप लुक में भी बहुत अच्छा है ये इसके अंदर रावड भी लेगी भी है और ये डिजीटल है अब इसकी बात करें सबसे पहले आपको बता दूँ कि ये ये म माइक है इस पर लिखावा है ताकि हमें पता लग जाए कि फर्ष्ट कॉन सा है सेकिन कॉन सा है और सेल की बात करें तो इसमें डूरा सेल टेर बोल्ट अपना नॉर्मल जो यूज़ करते हम वो मिली जाता है कहीं से भी आप पर्चेस कर सकते हैं ये मैंने लगा दिया है सिं लुदेकि ट्रॉंद तो आप देख सकते हैं टावल राउंड में इसकी किट बनी भी है और प्योर कोपर है बिल्कुल आप देख भी सकते हैं कितनी सांदार किट है बीं ये और रां निंग वा अब मैं आपको बचा देता हूं इसको पैसे लगाना है यह एरियर लगा के इसको अलका सब कुछ करना है यह कनेक्ट हो जाएगा अब इसके साथ एक अब्ड़क्टर भी लिकलता है जो कि आप देख सकते हैं यह अब्ड़क्टर 12 वोल्ट का है इसकी पीन में आपको यहां लगा गए आपको दिखा रहा हूं यह अब्ड़क्टर है जो कि 12 वोल्ट का है ये मैं सिम्पल आपके लाइन में लगा दिया और आपको दिखा देता हूँ मैं इसे उन करके ये ढखिए है ये भी मैंने उन कर दिया है इसकी जो खास बात ही है मुझे अच्छे लगी एक तो इसके अंदर फेक्विएंसी सेट कर सकते हैं अब देख सकते हैं यह frequency set हो रही है अब down हो रहा है और 1000 इसके अनदर frequency है UHF mic है यह inputted mic है जो की loadio का है और अब बात करते हैं इसकी तो मैं आपको बता दू कि इसके जो यह mic है यह मैं own करता हूं आप देख सकते हैं यह मैंने ओन करा है और इसकी यहां पर आपको फिक्वेंसी भी सुनने को दीखेगी हैलो चेक हैलो अब देखिए इसमें आरेफटी और एफटी सिगनल है तो अब मैं आपको यह माइक दिखा रहा हूं हलो चेक हैलो प्चि नहीं दिखा रहा क्योंकि मैंने इसको म्यूट कर रखा है अब मैं इसको म्यूट हटाता हूँ तो आप देखेंगे आरेफ सिगनल आ आगे अब आता है Unsure से वंतियु हेलो हम इस माइक को बंद पे बिना और बिना आउटूट तो बढ़िया है और वह जी जदा अच्छा है और जो और ब्रांडड भिकरे हैं कंपनी के उन ब्रांड से मुझे तो यह अच्छा लगा और आपको एक चीज़ बता दू इसके अंदर दो रवड भी है इस कि अब देख सकते हैं इसमें इस्टेंड भी दे रखा है यह एक तरीका से वाइट इसटेंड हो गया ताकि यह माई की रहेपना इसमें एक रणी चाह keeping दिया में और आप सम्मैं अटेक्श हो जाता है समय हो जाता है है और क्वालिटी तो इसकी बहुत सांदार है मैंने इसको यूज़ भी कर रखा है आप से यही कहूंगा कि अगर आप इसको एक बार यूज़ करेंगे साइध आप दूसरी ब्रांड का कोई माइक यूज़ आप पर्चेस करेंगे कि इसकी जो क्वालिटी भोच्च बर्दस्त है और मैं आपको नीचे नंबर दूगा जो डिस्टूबूटर के नंबर होंगे जो कि अराल्डो ओडियो के डिस्टूबूटर है आपको यह पर्चेस करना है कहां से करना है कैसे करना है वो आपको हर अलोवर इंडिया के जितने भी डिस्टूबूटर है सब के आपको नंबर नीचे दिये जाएंग संदार और बहुत अच्छा है वीडियो अच्छी लगा है लाइक करें सेयर करें कमेंट करें सबस्क्राइब तो बिल्कूर करें नहीं जतने स्क्राइबर ज़्याद होंगे अगली वीडियो के नहीं है इंतिजार करें जैए